जैसी तुम्हारी च्छवत्स हम आपकी साहिता के लिए प्रिस्तुत है चलिए कि क्या हुआ मुनिवर्द कि किम्तु एक समस्या है यह द्व्य औश्यदियां शुद्ध होकर ही प्राप्त हो सकती है शुद्ध होने पर यह अद्रश्य हो जाती है और वच्छ आप तो इतनी लंबी यात्रा करके आयों फिर एक उपाय है यदि स्विकार हो तो बताओं यहां नीचे एक सरोवर है यदि आप उस सरोवर में इस्नान करके आएंगे तो यह दिव्य औश्यदियां स्वैम को आपके सम्मुक प्रगट कर देंगे जोहा ग्या मुनिवर रुको इतनान करते समय अपने नेत्र बंद रखीगा वो क्यों मुनिवर इसके पीछे एक लंबी कथा है कि यदि आपके पास समय है तो सुनाता नहीं नहीं मुनिवर मैं नेत्र नहीं खोलूँगा आग्या दीजिए किन्तु प्रभू हनु मान जैसे बुद्धिशाली काल नैमी के छल में कैसे आ गए जब भी कोई कप्टी साधू का वेशधारन कर लेता है तो सरल हृदे लोग कुछ देर के लिए उसके छल से बाधित हो ही जाते हैं परन्तु जैसे ही कप्टी का आचार उजागर होता है छल कपट की सारी माया विलुप्त हो जाती है और सत्य सत्य सामने आ जाता है जैसा हनुमान के साथ हुआ सत्य सामने आ जाता है सत्य सामने आ जाता है सत्य सामने तेर के सत्य सामने आ जाता है जाता है सत्पर्ड विलुप्त होजोने उाता है जाता है जाता है लग ए्यात मुआ झालएण प्रेज़ का झालएब झाल झाल आपका कल्याण हो कपीवर मैं आपको धन्यवाद करती हूँ आप कौन है देवी? मेरा नाम धन्यमाली है मैं स्वर्ग की अपसरा थी किन्तु प्रजापती दक्ष के शापवश मकर यूनी को प्राप्थ हो गए और युगों से इस सरूवर में वासकर आप ही की प्रतीक्षा कर रहे थी और आज आपके शुब हातों से मेरी मुक्ती हो गए ये सब मेरे प्रभू श्रे राम का प्रताब है इसमें मेरा किंचित भी श्रे नहीं पवन पुत्र आप उस तपस्वी से सावधान रहिएगा जिसने आपको यहां स्नान करने के लिए भीजा था क्यों क्योंकि वह तपस्वी नहीं रावन का भीजा हुआ एक पाक्खंडी राक्षस है जो आपका वद्ध करने के लिए मुनिका वेश बनाकर कपटपूर्वक यहां बैट गया है एक बात और कपीवर आप उसके कमंडल की जलसे साब्धान रहिएगा उसने अती भैंकर काल कु विश्भरा हुआ था लावन का भीजा हुआ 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 है अब आगे है पुद्ध पुसंद्ध नहीं हो रही है उदे चलिए और श्रदियों के लिए जाने से पूर्ण आपको एक मंत्र देते हैं कि मन्त बहुती चमतकारी है अब आप मंत्र देंगे गुरुदेव अति उत्तम तब तो मेरा भी गुरुदक्षिना देने का दाइत्व हो जाएगा किन्तु वत्स गुरुदक्षिना का विधान तो देक्षा पूर्ण होने के पस्चात का होता है किन्तु विशेश आपके लिए मैं गुरु मंत्र से पूर्व ही गुरु दक्षिना देना चाहता हूं गुरुदेव यही भागते कहां हैं गुरु देव अमरित कलश से अमरित पान तो करते जाएए आए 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 आँ कि अए आए श्री रघु विरहा रशी अरालाय रघु पति की दी मैं तेरा भेज जान गया हूं पाखंडी बोल कौन है तू क्या नाम है तेरा और मैं तेरा काल हूं काल नेमी कि झील पाखंडी हूं कि यहिए कि झाएंका, जैए इसिर ओकाल जिन चार दिव्वे औश्यदियों से हम सब की जीमन रक्षा होने वाली थी वो सब दिव्वे औश्यदियां किसी प्राणी के पास आते ही अत्रिश्य हो जाती थी बजरंग बली हनुमान के पास जाते ही वो अत्रिश्य होने लगी हनुमान, विचित्र पहेली में फस गए थे, रात्री पीतने में मात्र आधा प्रहर्षेश था, पुद्धी मानों में अक्र गण्य हनुमान को कोई उपाय न सूचता था करता है। हे औशधियों क्रिपा करके मेरे समक्ष प्रकट हो जाईए श्री राम के कार्य के लिए आपकी आवश्यक्ता है तो क्या औशधियों ने अपने को प्रगट कर दिया तो फिर हनुमान ने क्या किया उन्होंने जो लीला की वो तीनों लोकों में प्रसिद्ध होकर उनकी पैचान बन गई जो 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 एगा है झाल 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 गृसे ते क्षो हा यह भूद भी तरन हो एसिडने खांगी कमोह वेलिदूर। ऐसिडने जो हांगोडिक्षणाच , घाल माना ही धृक्त करें। कि अनुमान में साते ही होंगे रिक्षनाच अच शुबा उने में चोताई गड़ी ही चेश है कि अनुमान पवन पुत्र हनुमान जिसमें अम्रता से यहां उपस्तित हुए थे उसे देखकर कौन यह मानेगा कि वो आपके प्राण रक्षक बने के स्री नंदन हनुमान का यही विनीद्भाव उन्हें महानता के सर्वोच शिकर पर स्थापित की हुए है इसलिए तो प्रिय हनुमान की हर कथा में उनके अतुलित बन बुद्धी तेज प्रताप का वर्णन मिलता है हां मैंने भी प्रभुबग्ध हनुमान के कई प्रसंग स तुने है किन्तु आपके श्री मुख से हनुमान के था सुनने का आनंद तो अम्रित तुल्य है हां प्रभु सुनाइए ना आप सब संकट मोचन महा बली हनुमान की अद्भुत जीवन नीला सुनने के लिए कितनी मुझ सुख है यह देखकर मुझे बड़ा ही सुख मिल रहा है और अब मैं आपको सुनाऊंगा मेरे प्रिय हनुमान के जन और बाले काल से लेकर आज तक की सुनी अंसुनी सारी कथा क्यों अच्छ टूए को माई लेकर आपको सुनी अच्छावाई बाले कोई लेकर आपको बाले को एकर बाले को इन रहा है